दोस्तो राभूल गांदी ने एलेक्षन के पहले एक बात कही थी कि अगर बीजेपी चुनाओ जीट जाती है तो उसके बाद देश में बहुत कुछ हलचल होने वाली है और ये हलचल की शुरूआज जो है शायद कंगनार नौत के थपड कांड से शुरू हो चुकी है क्योंकि किसान आंदुलन, खालिस्तानी, फिर कंगनार नौत की बाते ये सब कुछ मिला जुलाकर जो थपड कांड हुआ है उस CISF वली जवान का यही कहना था कि उसने मेरी मा को कहा था कि 100-100 रुपे में धरना देने बैठी है ये बात उसे बुरी लगी थी और उसने कंगना कंगनार नौत को पहले बॉल्यूट से कोई मदद नहीं मिली कोई साथ नहीं मिला कंगनार नौत नहीं जम कर लता ला कि कल को जब इसराइल वाले तुम्हें रफा को सपोर्ट करने के लिए गोलिया मार देंगे तब भी मैं तुम्हारे समर्तन में खड़ी रहोंगी लेकिन इसी बीच एक ऐसे इंसान का वयान आता है जो बॉल्यूट से ही है आम आदमी पार्टी से जुड़ा हुआ है बॉल्यूट से है विशाल ददलानी विशाल ददलानी यानि वही टपलू भाई साब जिनका टकला हमेसा चमकते रहता है जिसने कभी कटुआ में रेप मामले के समय कहा था कि मुझे हिंदू होने में शर्म आती है हिंदू मंदीर में रेप हुआ मुझे बहुत शर्म आती है कि मैं हिंदू हूँ मुझे हिंदू नहीं होना चीए और प्लाकाट वगरा लेकर ये करीना कपूर सुनम कपूर स्वरा भासकर जैसे तमाम जितने का यह कहना है कि कंगनार रौत को जो धपड पड़ा हलां कि मैं अहिंसा वादी हूँ मैं इन्सा के लिए समर्थन नहीं करता हूं लेकिन सोचे कि उस मैला सीया सब के दिल में क्या बीती होगी जो उसका गुषचा था जिसने कंगनार रौत को धपड जड़ा मैं हिंता के खिलाप हूँ लेकिन अगर उसे नौकरी से निकाला जाता है तो मैं ये दावा करता हूँ कि मैं उसे एक लाख रुपे की नौकरी दूँगा और उसका रहने का पूरा इंतजाम करूँगा तब इस टकलू भाई साब को कौन समझा है कि भाईया जब तुम इतने ही नौकरी दे सकते हों लोगों को तो देश में बहुत सारे लोग जो बेरोजगार हैं जो दिन रात मूदी सरकार से नौकरी मांग रहे हैं तो उन्हें की नौकरी नहीं देता भाई टकले तू उसे भी नौकरी देनी चीए थी और इस टपलू भाईसा आपके उपर सिधे सिधे अब देखे ये टपलू सब भी मेरे नहीं है मैं देखे वही आप लोगों को कहकर सुनाता हूँ जो सोशल मीडिया पर चल रही है क्योंकि इन विशाल ददलानी को लोग यही कह रहे हैं जब तुस यह सब ऑफिसर को जवाब दे रहा है तो बाखी लोगों को भी जवाब दे दे उपर से सोना महापात्रा जो एक खुद सिंगर है वो कहती हैं कि जब मीटू के आरोप में मैंने अनुमली के उपर जो भी मीटू का आरोप लगाया था जो भी प्रक्रिया थी तो विशाल टर्डानी से जब मैंने कहा कि तुम्हें उसका समर्था नहीं करना चीए एक रियालिटी शो में तो विशाल टर्डानी ने उससे कहा था कि मुझे पैसे कमाने हैं मुझे इन सब चीजों से मतलब नहीं पैसे कमा कर इंडिया को छोड़कर इंडिया से बाहर जाना है इंडिया में नहीं रहना है ये सुना महापात्रा का कहना है तो आप सोचे कि विशार डर्दानी कितने डवल स्टेंडर्ड वाले हैं एक तरफ कह रहे हैं कि मैं इस महिला को जौब दे दूँगा उसके साथ खड लेकिन तारिफ करनियों की मिका सिंग की मिका सिंग का कहना है कि उस जवान ने जो भी किया वो उसकी नीजी चीज थी उसे इस तरह ड्यूटी के वक्त नहीं करना चीए था और इसके चलते बाकी पंजाबी लड़कियों को महिलाओं को नौकरी देते समय प्राइवेट सेक् चीए कि नहीं दिया जाना चीए इस पूरे विशेफ और आपकी जो भी राय है कॉमेंट करके जरूर बताइए